hey guys, आज की कहानी चाइना के पेलम पिलाई की दुकान में रहने वाली लड़कियों की है, जहाँ पे एक सीक्रेट एजेंट छानबीन करने जाता है। अब वहाँ पे कौन से कौन से कांड किए जाते हैं और उस ऑफिसर के साथ क्या क्या होता है, आइए देखते हैं। उससे पहले एक छोटी सी रिक्वेस्ट है कि भाई चैनल को सब्सक्राइब कर देना, जिससे हमारी मुलाकात आगे भी होती रहे। सो चलिए अब आज के वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो कहानी की शुरुआत में तीन टॉप सीक्रेट एजेंट अपनी हवा, पानी और आग की पावर दिखा के चौथे एजेंट जीरो जीरो का वेट करने लगते हैं। तभी जीरो जीरो आके उसके पास कोई भी पावर नहीं होती, फिर भी वो आंखों से सम्मोहित करने की पावर है ऐसा बोल के उन तीनों एजेंट्स को सम्मोहित करने की कोशिश करता है, जिससे वो जीरो जीरो का मजाक उड़ाने लगते हैं। तभी उनका बॉस आके वो भी अपना थोड़ा सा टैलेंट दिखा के एजेंट जीरो जीरो थ्री को बिल गेट्स के यहाँ क्या क्या गड़बड़ी चल रही है उसका पता लगाने भेजता है। एजेंट जीरो जीरो टू को प्रधानमंत्री के ऑफिस में जो भी लोग चापलूसी वगैरह कर रहे हैं उनका पता लगा कि उनकी खबर मीडिया को देना ऐसा बोल के उसे भी भेजता है। एजेंट जीरो जीरो वन को पाकिस्तान में आतंकवादियों को कहाँ से हथियार वगैरह मिलते हैं उसका पता लगाने भेजता है। और एजेंट जीरो जीरो को कुंवारियों के महल में जाके वहाँ पे आजकल हर लोग बार बार क्यों जा रहे हैं, वहाँ पे क्या गड़बड़ी चल रही है उसका पता लगा कि मुझे बताना ऐसा बोलता है। लेकिन जीरो जीरो कुंवारियों के महल में जाने से इनकार करता है। तो बॉस उसे तगड़ा मोटिवेट करके जीरो जीरो जाने के लिए रेडी होता है और बॉस के साथ पैसों की बात करता है। तो बॉस उसे तुम्हारा नाम मैंने जीरो जीरो इसलिए रखा क्योंकि तुम्हें एक भी पैसा नहीं मिलेगा ऐसा बोल के उसे अपना एक पेन देके कुंवारियों के महल में जाने के लिए राजी करके एक कोड बता के वहां से चला जाता है। जीरो जीरो अपने मिशन के बारे में अपनी बीवी मुई को बताता है, जिससे वो उसे कुंवारियों के महल में जाने से साफ मना करती है। तो जीरो जीरो मुई को मेरा पहला ही मिशन है, अगर मैं सक्सेसफुल हुआ तो बहुत पैसे भी मिलेंगे ऐसा बोल के किसी तरह से मुई को समझाता है। तो मुई उसे अगर तुमने मिशन कंप्लीट नहीं किया तो तुम्हें अपनी नौकरी छोड़नी पड़ेगी ऐसा बोल के उसे उल्टा सीधा बोल के जीरो जीरो कुंवारियों के महल में जाने के लिए निकल पड़ता है। जंगल की नदी में कुछ ज्यादा ही गर्मा गर्म दो बहनें अपने संतरे आजाद करके मस्त नहा रही होती है। तो एक कुबड़ा आदमी जंगल के पेड़ पे चढ़ के दोनों बहनों के बड़े बड़े गुब्बारे देख के अपने पप्पू को आराम देने लगता है। उसी जंगल के रास्ते से जीरो जीरो जा रहा होता है और वो थकता है, साथ में उसे भूख भी लगती है। तो वो वहीं पे खाना खाते खाते अपनी घिसी पिटी जिंदगी के बारे में सोचने लगता है, जिससे उसे बहुत ही ज्यादा टेंशन आती है। तो वो सुसाइड करने के बारे में सोच के वहीं पे फांसी लगाने लगता है, लेकिन पेड़ की डाल टूट जाती है तो जीरो जीरो नीचे गिरता है। फिर भी कुछ सोच के फिर से फांसी लगाने के लिए कपड़ा पेड़ में लटकाने लगता है। तो इस बार कपड़ा कुबड़े के खड़े औजार में जाके लटकता है, जिससे फांसी लगाते लगाते कुबड़ा नीचे गिरता है और उसके औजार को दर्द होने लगता है। तो जीरो जीरो कुबड़े को उठा के दोनों थोड़ी बातें करते हैं। तो कुबड़ा उसे भी उन दोनों बहनों के गुब्बारे दिखाने ले जाता है और छुपके से दोनों देखने लगते हैं। लेकिन जीरो जीरो दोनों के बड़े बड़े गुब्बारे देख के शर्माने लगता है और शरीफपना दिखाता है। तो कुबड़ा उसे समझा के मजे लेने लगता है। उसके बाद शाम को जीरो जीरो कुबड़े के साथ बात करते करते शहर में जाता है और जीरो जीरो मुझे कुंवारियों के महल में जाना है ऐसा बताता है। तो कुबड़ा वहीं पे काम करता है। तो वो बड़ी ही आसानी से जीरो जीरो को कुंवारियों के महल में ले जाता है। वहां पे लड़कियां देख के जीरो जीरो के औजार में भी खुजली होने लगती है। तो कुबड़ा जीरो जीरो को अंदर ले जाके सबके साथ मिलवाता है। तभी वहां की एक अंधी लड़की सबको मिकी से मिलवाती है और मिकी सबका शुक्रिया अदा करके वेंग से मिलवाती है। वेंग वो नदी वाली बड़ी बहन होती है। तो वेंग सबके सामने आके गाजर को मुंह में लेके उसका आकार पप्पू जैसा बनाती है, जिसे देख के जीरो जीरो की फट जाती है और सब लोग तालियां बजाते हैं। तो वेंग अपनी छोटी बहन सुई को बुला के सुई सबको तगड़ा शेर सुनाती है, जिससे सब खुश होते हैं।
और फिर वहां आए सब लोग मस्त मजे वगैरह करने लगते हैं, जिसे देख के जीरो जीरो के होश उड़ने लगते हैं। साथ में उसे कुंवारियों के महल बहुत छोटा है ऐसा ही लगता है, तो कुबड़ा उसे यहाँ की सुरंग बहुत बड़ी है ऐसा बोल के सारी चीजें बता के उसे लड़कियों के रेट दिखाने ले जाता है, जिसे देख के जीरो जीरो कुबड़े की तारीफ करता है। आधी रात को मिकी सभी लड़कियों को बुला के उन्हें खूबसूरत रहने के मंत्र बताने लगती है। एक्चुअली वो खूबसूरत रहने के मंत्र ना होके अलग अलग पोजीशंस में पेलम पेलाई करने के तरीके होते हैं, जिन्हें सुन के वेंग सुई के साथ सभी लड़कियां गर्म हो जाती है, लेकिन फीफी कुछ ज्यादा ही गर्म होती है तो मिकी उसे होश में लाके सब हंसने लगती है। अगले दिन जीरो जीरो कुबड़े को मैं इस महल के ऊपर किताब लिखना चाहता हूँ जिसपे फिल्म भी बनेगी और प्रोड्यूसर्स की लाइन लग जाएगी ऐसा बताता है। तो कुबड़ा थोड़ा शौक होकर बात करता है। तभी वह वहाँ का बावर्ची में आता है और उनकी बात सुनता है, तो वो भी जीरो जीरो की बातों से सहमत होकर उस किताब में मेरे बारे में भी थोड़ा सा लिखना ऐसा बोल के जीरो जीरो मेरे पास पैसे नहीं है ऐसा बोलता है, तो मैं उसे थोड़े पैसे भी देता है। साथ में मैं तुम्हारे लिए दमदार सूप बनाऊंगा जिससे तुम्हारी पावर बढ़ जाएगी ऐसा बोल के चला जाता है। जीरो जीरो और कुबड़ा महल घूमते घूमते उन्हें वेंग एक लोंडे के साथ कमरे में जाती हुई दिखाई देती है, तो दोनों खिड़की से उन्हें देखने लगते हैं। वेंग लड़के को बिठा के डांस करते करते अपने सोनू मोनू आजाद करके अपनी झाटों से भरी सुरंग के दर्शन देती है, तो लड़के के साथ जीरो जीरो की भी फट जाती है और जीरो जीरो उनकी तस्वीरें बनाने लगता है। वेंग लड़के को अच्छे से गर्म करके उसके चिंटू को भी खड़ा करती है और उसके ऊपर बैठ के पागलों की तरह पेलम पेलाई करने लगती है। लड़के को भी मस्त मजा आने लगता है और वो भी पागलों की तरह वेंग की सुरंग को गहरी करने लगता है। उनकी पेलम पेलाई देख के जीरो जीरो के होश उड़ने लगते हैं और वो कुबड़े को देखने लगता है, तो कुबड़ा जीरो जीरो के पीछे से बजा रहा होता है, जिससे जीरो जीरो की फट के वो वहां से जाने लगता है, तो कुबड़ा भी उसके पीछे जाता है। तभी उन्हें सुई एक लोंडे के साथ कमरे में जाते हुए दिखाई देती है, तो वो दोनों फिर से खिड़की से देखने लगते हैं। कमरे में आते ही लोंडा सुई के छोटे छोटे संतरे आजाद करके उसकी कली भी आजाद करता है और पीछे से उंगली डाल के पागलों की तरह उठा उठा के पेलना शुरू करता है, जिससे सुई चिल्लाने लगती है। तो जीरो जीरो को बहुत गुस्सा आके वो उनकी ठुकाई रोकना चाहता है, जिससे कुबड़ा उसे रोक के फिर से वो उनकी ठुकाई देखने लगते हैं। लड़का सुई को टेबल पे बिठा के आगे पीछे से जम के पेलम पेलाई करने लगता है। तभी सुई जीरो जीरो की तरफ देख के स्माइल करती है, क्योंकि उसे भी मस्त मजे आ रहे होते हैं और वो चिल्लाने के बस नाटक करती है। सुई की कली को पूरी तरीके से फूल बनाने के बाद दोनों शांत हो जाते हैं। वहीं पे उनकी जोरदार पेलम पेलाई देख के जीरो जीरो और कुबड़ा शौक में होके अपने अपने पप्पू को पकड़ के वहीं पे बैठ जाते हैं। तभी वह बावर्ची में आके जीरो जीरो को मैंने पावरफुल सूप बनाया है, जिसे पीने के बाद दिमाग के साथ हर चीज ताकतवर हो जाएगी ऐसा बोल के उसे सूप देके चला जाता है। तभी वह फीफी आके जीरो जीरो को वगैरह होश में लाने की कोशिश करके मुझे भी अपनी फिल्म में लेना, इसके लिए मैं कुछ भी कर सकती हूँ ऐसा बोल के उसका पप्पू मुंह में लेना चाहती है, लेकिन जीरो जीरो उसे रोकता है। तो फीफी मैं आपकी story सुनने के लिए बेकरार हूँ, मैं आपका कमरे में वेट करती हूँ ऐसा बोल के चली जाती है। तभी वो दोनों बात कर रहे होते हैं तो कुबड़ा शौक में ही बावर्ची का बनाया सूप पी लेता है, जिससे उसकी हालत खराब होने लगती है, जिसे देख के जीरो जीरो लाइट बंद करके अपनी जगह फीफी के पास कुबड़े को भेजता है। साथ में फीफी की आंखों पे पट्टी बांध के जीरो जीरो कुबड़े को फीफी के ऊपर भेज के खिड़की से फीफी को शक ना हो इसलिए थोड़ी बात करके कुबड़ा पेलम पेलाई शुरू करता है, लेकिन उसके पप्पू में ज्यादा दम नहीं होता तो फीफी मजाक उड़ाती है। तो जीरो जीरो उसे समझा के वहां से चला जाता है और कुबड़ा मस्त फीफी की सुरंग से खुद के पप्पू को शांत करने लगता है। जीरो जीरो की जगह कुबड़ा मजे करता है तो जीरो जीरो को अपनी जिंदगी पे पछतावा होने लगता है, जिससे वो खोपचे में जाके अपना औजार हिला के खुद को हाथों से ही शांत करने लगता है। लेकिन उसे हिलाते हुए बावर्ची देख लेता है और उसके औजार को देख के मैं तुम्हारे लिए फिर से एक तगड़ा सूप बनाऊंगा जिससे तुम्हारा सब कुछ ताकतवर हो जाएगा, ऐसा बोलता है। तो जीरो जीरो भी खुश होकर बावर्ची उसे अपने साथ ले जाता है। अगले दिन जीरो जीरो कुछ लिख के सबको दिखाता है, लेकिन वो किसी को भी पसंद नहीं आता, जिससे वो उससे नाराज होकर सब लोग मेरे बारे में लिखो मेरे बारे में लिखो ऐसा बोलते हैं। साथ में सब लोग प्यार भरी कहानी लिखो ऐसा बोलते हैं। तो जीरो जीरो थोड़ा परेशान होकर कुछ सोचता है और मैं सबके बारे में अच्छा लिखूंगा, कहानी का नाम प्यार का खेल है, इसमें बहुत सारी प्यार की कहानियां होंगी ऐसा बोलता है। तो सब लोग बहुत ही ज्यादा खुश होते हैं। उसी का फायदा उठा के जीरो जीरो मिकी को कहानी लिखते टाइम वेंग और सुई मेरे पास रहेगी क्या ऐसा पूछता है, तो मिकी उसे परमिशन देके सब लोग बहुत ही ज्यादा खुश होते हैं। और फिर जीरो जीरो वेंग और सुई के साथ मजे करते करते कहानी लिखने लगता है। वहीं पे वेंग और सुई जीरो जीरो के साथ पेलम पेलाई करने के बारे में भी सोचती है। उसी बीच एक दिन बाजार में घूमते घूमते बॉस भेस बदल के आता है, तो जीरो जीरो वेंग और सुई को बहाना बता के महल में भेज के बॉस के साथ खोपचे में जाता है। बॉस उसे मुझे लगा कि तुम खतरे में हो इसलिए मैं यहाँ आया, मुझे लगता है तुमने वहाँ पे पेलम पेलाई की होगी, तुम्हारी बीवी ने तुम्हें याद किया है ऐसा बोलता है। तो जीरो जीरो मैं अपने देश के लिए कुर्बान हो जाऊंगा, मैं बहुत शरीफ और शादीशुदा आदमी हूँ, वहाँ पे उन्होंने मुझे कहानी लिखने के लिए फोर्स किया है ऐसा बता के उसने वहाँ पे उनकी पेलम पेलाई की तस्वीरें बनाई होती है तो वो दिखाता है, लेकिन उनपे किसी की भी सिग्नेचर नाम वगैरह नहीं होता। तो बॉस ये किसी भी काम के नहीं है ऐसा बोल के जल्दी मिशन पूरा करो ऐसा बोल के चला जाता है। मुई जादू टोना करके समझ जाती है कि आज उसका पति घर आने वाला है। रात को जीरो जीरो घर आके मुई को शक बिल्कुल भी ना हो इसलिए वो चेहरे पे काला कलर लगा के एकदम से उदास चेहरा बना के मुई के पास जाता है और वो पूछताछ करती है। तो जीरो जीरो मैं अपने देश के लिए काम करता हूँ, लोगों की जान बचाता हूँ ऐसा वैसा बोल के मुई को इमोशनल करता है। लेकिन मुई को कुछ गड़बड़ लगती है तो वो जीरो जीरो को रोक के उसे लोहे की चड्डी पहनाती है, जिससे उसका औजार खड़ा होते ही लोहे के कटर में जाके उसकी सारी हवस उतर सके। साथ में कोई भी लड़की उसके पास ना आए इसलिए बड़े ही प्यार से जीरो जीरो की टकली करके उसे महल में भेजती है। जीरो जीरो टकला बन के महल में आता है तो सब लड़कियां उससे दूर जाने लगती है, लेकिन वो छुपके से उनकी ठुकाई देख के अपने औजार को संभाल के उनकी तस्वीरें बनाता है और उनपे उनकी सिग्नेचर भी ले लेता है। एक लड़के के हाथ ही नहीं होते है तो लड़की स्याही मुंह में लेके लड़के के औजार को स्याही लगा के उसका निशान लेती है, साथ में अपने सोनू मोनू के निशान भी देती है। उसी बीच वेंग और सुई जीरो जीरो को उसने उनकी ठुकाई की तस्वीर क्यों बनाई वो पूछने लगती है। तो जीरो जीरो मैं कहानी लिखने का मूड बना रहा हूँ ऐसा बोलते ही दोनों बहनें हमारे कमरे में चल के कहानी लिखो ऐसा बोल के उसे अपने कमरे में ले जाती है और उसके सामने एक दूसरे के साथ चुम्मा चाटी करके एक दूसरे को शांत करने लगती है। साथ में अपने बड़े बड़े गुब्बारे और झाटों से भरी सुरंग आजाद करके जीरो जीरो को गर्म करने लगती है। उनके संतरे देख के जीरो जीरो का औजार खड़ा होने लगता है और कटर में घुस के उसे कुछ ज्यादा ही दर्द होने लगता है तो वो किसी तरह से खुद को संभाल के वहां से भाग जाता है और महल के बाहर आके गुस्से में गालियां वगैरह देने लगता है।
तभी उसका बॉस फिर से बेस बदल के आके जीरो जीरो से बात करने लगता है तो जीरो जीरो गुस्से में उसे दनका देता है, लेकिन फिर पहचान के दोनों खोपचे में जाके बात करने लगते हैं। तो बॉस उसे मिशन के बारे में पूछता है तो जीरो जीरो उसे सिग्नेचर वाली फोटोज देता है, जिससे बॉस खुश होके जीरो जीरो उसे मैं महल में प्यार कर सकता हूँ क्या ऐसा पूछता है तो बॉस परमिशन देके दोनों वहां से चले जाते हैं। उसके बाद जीरो जीरो कहानी लिख रहा होता है तो वेंग और सुई उसके पास सूप लेके आती है और वो सूप पिलाती है, जिसे पीते जीरो जीरो को नशा चढ़ने लगता है और दोनों बहनें अपने बड़े बड़े गुब्बारे आजाद करके जीरो जीरो के औजार को भी खुला छोड़ते हैं, लेकिन लोहे की चड्डी के कारण उसे दर्द होकर दोनों बहनें भी शॉक होती है। तभी जीरो जीरो का औजार कुछ ज्यादा ही गर्म होकर लोहे की चड्डी खुल जाती है और फिर जीरो जीरो अपने खंबे से दोनों बहनों के गुब्बारे दबा दबा के पागलों की तरह दोनों की सुरंग को अच्छे से गहरी करने लगता है, जिससे दोनों बहनों को भी कुछ ज्यादा ही मजा आके वो भी उसके औजार पे बैठ के पागलों की तरह पेलम पेलाई करके वैसे ही तीनों सो जाते हैं। कुछ देर बाद जीरो जीरो को होश आता है तो वो शॉक होके कपड़े पहनने लगता है। तभी अंधी लड़की उसकी लोहे की चड्डी लेके आती है और उन दोनों बहनों ने तुम्हें ड्रग्स वाला सूप पिलाया होगा ऐसा बोलती है, जिससे जीरो जीरो शॉक होके तुरंत ही किचन में जाके देखता है तो वहां पे उसे ड्रग्स दिखते हैं। तभी वहां मिकी आती है तो जीरो जीरो उसकी तारीफ वगैरह करके फुसलाने लगता है तो मिकी उसे अपनी प्यास बुझाने के लिए ले जाने लगती है, लेकिन तभी महल में मुई आती है तो जीरो जीरो छुपने लगता है, फिर भी मुई उसे देख के बात करती है तो जीरो जीरो मिकी को ये मेरी क्लास में थी ऐसा बोल के सुई के साथ अकेले में बात करने जाता है तो मुई उस पर भड़कने लगती है, जिससे जीरो जीरो उसे लोहे की चड्डी दिखा के मैं किसी और लड़की के साथ कुछ भी नहीं कर सकता ऐसा बोल के समझाता है और मुई वहां से जाने लगती है तो पट से उसने लिखी किताब मुई को दे के ये सबूत है ऐसा बोल के मुई वहां से चली जाती है। तो जीरो जीरो भी मिक्की को वो मुझे कुंफू की बातें और प्यार के चक्कर में मत पड़ो ऐसा बता रही थी ऐसा बोल के वहां से चला जाता है। अगले दिन मिक्की सभी लड़कियों की बोली रखती है तो जीरो जीरो के पास पैसे ना होते हुए भी मस्त बोली लगाने लगता है। उसी बोली में मुई भी भेस बदल के आती है और वो भी तगड़ी बोली लगा के जीत जाती है, जिसे देख के जीरो जीरो छुपने लगता है और मुई अंधी के साथ कमरे में जाती है तो जीरो जीरो उसे खिड़की से देखने लगता है। तभी वहां का एक लड़का भी खिड़की से देखने आता है और वो जीरो जीरो के साथ उसकी किताब को लेकर बहस करता है तो जीरो जीरो उसे दनका देके अंधी लड़की मुई को लड़का समझ के खुद को शांत करने लगती है तो जीरो जीरो कमरे में जाता है, जिसे देख के मुई उसके साथ बिना बोले झगड़ा करने लगती है। तभी बावर्ची सूप लेकर आता है तो जीरो जीरो बावर्ची को अंधी लड़की के पास ले जाके उस पर नजर रखने को बोल के मुई को समझाने लगता है। तो मुई बताती है कि अब मैं भी सीक्रेट एजेंट वन वन हूँ ऐसा बोलती है तो जीरो जीरो चौक होता है। यह बावर्ची अंधी लड़की के सोनू मोनू आजाद करके उनके साथ मस्त खेलता है और उसकी सुरंग देख के अपने औजार से खुदाई करने लगता है। तभी बाहर जीरो जीरो को वगैरह कोई आते हुए दिखते हैं तो वो दोनों पट से बावर्ची के पास जाते हैं तो वहाँ पे उनकी ठुकाई चल रही होती है और अंधी को लगता है कि उसकी सुरंग जीरो जीरो शांत कर रहा है तो वो उसका नाम लेती है, जिससे मुई को गुस्सा आके वो गुस्से में बावर्ची ने लाया सूप पीती है तो उसे नशा चढ़ने लगता है। तभी वहाँ पे मिकी कुबड़ा वगैरह आता है तो मुई की सच्चाई सामने आती है तो जीरो जीरो भी मैं सीक्रेट एजेंट हूँ ऐसा बोलता है और मुई भी नशे में अपने कपड़े उतारने लगती है तो जीरो जीरो उसे संभालते संभालते मिकी वगैरह तुम्हें हमारे बारे में लिखना होगा ऐसा बोल के पेन वाली फाइट करने लगती है, लेकिन उन्हें अंदर से बावर्ची और अंधी की पेलम पेलाई की आवाजें आने लगती है तो वो शॉक होते हैं। तभी वह फीफी जीरो जीरो ने लिखी किताबें छपी होती है तो वो लेकर आती है, जिससे वो किताबें पढ़ने लगते हैं। लेकिन वहाँ पे उनके बारे में उन्होंने जैसा सोचा था वैसा नहीं लिखा होता है। साथ में किताब पे गालिब का नाम होता है तो वो सब सोचने लगते हैं। तभी वह बॉस आके मैं गालिब हूँ ऐसा बोल के उन्हें इस महल में सब गलत काम होते हैं, साथ में यहाँ ड्रग्स भी बेचे जाते हैं ऐसा बोल के सबको गिरफ्तार करता है। तो वहां से जाते जाते वेंग और सुई जीरो जीरो की तरफ गुस्से से देख के पुलिस उन्हें वहां से ले जाते हैं। जीरो जीरो बॉस को किताब के बारे में पूछता है तो बॉस तुमने बहुत स्पेलिंग मिस्टेक्स की थी और तुम अभी भी जवान हो, आगे भी किताब लिख सकते हो, मैं तुम्हारा बॉस हूँ ऐसा बोलता है। तभी उन्हें अंदर से ठुकाई की आवाजें आती है तो सिपाही उन्हें वैसी हालत में पकड़ के वहां से ले जाते हैं। और फिर बॉस जीरो जीरो की तारीफ करके प्रमोशन की बात करता है तो जीरो जीरो मैं इस्तीफा देना चाहता हूँ ऐसा बोल के आगे मैं और भी किताबें लिख के अपनी बीवी के साथ ही रहूंगा ऐसा बोल के अगले सीन में मुई जीरो जीरो को पीछे से दनका देके पेलम पेलाई करती है और यहीं पे आज की कहानी का अंत होता है। सो गाइज I hope आपको आज की वीडियो पसंद आई होगी। अब वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब भी जरूर कर देना।